हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज का जो टॉपिक है वो एक तरीके से बहुत ही समराइज और बहुत ही मेहनत के बाद बनाया हुआ टॉपिक है। इस टॉपिक के अंदर आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि भारत के अंदर कितने रूलर्स रहे, कौन-कौन से रूलर्स रहे और कौन-कौन से टाइम ड्यूरेशन में रहे। इवन सारे डायनेस्टीज, सारे एम्पायर्स के बारे में हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में। ये वीडियो आपके मिडाइवल हिस्ट्री से रिलेट करता है। ओके, सो ऐसे में सबसे पहले हम देखेंगे इंडिया के अंदर रूलर स्लेव dynasty से। ओके, तो याद रखना हम बात कर रहे हैं 1193 से। 1193 से 1857 तक कौन से रूलर रहे उसको ईयर वाइज हम पढ़ रहे हैं आज। बहुत ही मेहनत से बनाया हुआ टॉपिक है, थोड़ा सा आपसे नीड रहेगी कि आप इसको अच्छे से याद कर लें। इसके ऊपर डिटेल में तो हमने वीडियो बना रखा है, एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे मोहम्मद ghori की बात करें तो इनसे रिलेटेड जो भी डिस्क्रिप्शंस हैं ऑलरेडी उसको हमने डिटेल में आपको बता रखा है, जिसकी वीडियो के लिंक्स आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो जाके ज़रूर से चेकआउट कीजिए। लेकिन आज जो अभी हम पढ़ रहे हैं वो ये देख रहे हैं कि कौन-कौन सी dynasty किस सीक्वेंस में आई और कितने कितने टाइम ड्यूरेशन तक इन्होंने रूल किया। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं स्लेव dynasty की। मोहम्मद ghori से स्टार्ट होती है। मोहम्मद ghori के बाद आते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक, आरम शाह, इल्तुतमिश, बहुत फेमस है। क्वेश्चन जो बनता है मोहम्मद ghori से बनता है, कुतुबुद्दीन ऐबक से बनता है, इल्तुतमिश से बनता है। इल्तुतमिश के बाद फिरोज शाह आ जाता है, फिर रजिया सुल्तान आ जाती हैं। इनसे कई बार क्वेश्चन पूछा गया, रजिया सुल्तान आ जाती हैं। इसके बाद में बहरम शाह आ जाते हैं, फिर अलाउद्दीन मसूद शाह, इनसे क्वेश्चन नहीं बनता। फिर नासिरुद्दीन मोहम्मद शाह, फिर गयासुद्दीन बलबन से क्वेश्चन बनता है। ठीक है, अगर इसको थोड़ा सा देखें तो इसको ईयर वाइज भी अपन समझते हैं। देखिए 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक, उसके बाद 1210 में आरम शाह, इसके बाद में अगर देखें रसुद्दीन फिरोज शाह 1236 में, 1236 में ही रजिया सुल्तान इनके भाई थे जिनको मार दिया गया और फिर उसके बाद में कोई बचा नहीं जब इस dynasty में, तो जो फीमेल थी रजिया सुल्तान जो इनकी बहन थी और ऐबक की बेटी थी, उनको बनाया गया नेक्स्ट सुल्तान। ठीक है, सुल्तान मतलब एक राजा की उपाधि होती है, जो पहली महिला थी जिन्होंने ये उपाधि ग्रहण की। इससे बहुत सारे लोग नाराज हुए और इवन इनको मारने की साजिश की गई। इसके ऊपर डिटेल में हमने वीडियो बना रखा है, आप जरूर देखिएगा। फिर बहरम शाह आ जाते हैं 1240 में, 1242 में मसूद शाह आ जाते हैं, 1246 में नासिरुद्दीन मोहम्मद महमूद, बारह सौ छियालीस सॉरी छियासठ में गयासुद्दीन बलबन। ये व्यक्ति था जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं। इवन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, CUET की बात नहीं है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, फिर आ जाता है खुसरो।
1287 के अंदर कैकुबाद, फिर आ जाते हैं कैमूर्स 1290 में। इसके बाद में 1290 के अंदर जो स्लेव dynasty है उसका एंड हो जाता है, लगभग 97 ईयर्स तक ये रूल करते हैं, ठीक है। तो इनमें से क्वेश्चन जो बनता है, जैसे मैंने आपको बताया, बलबन से पूछा जाएगा, रजिया सुल्तान से पूछा जाएगा और ऐबक से पूछा जाएगा, मोहम्मद गौरी से पूछा जाएगा। मोहम्मद गौरी क्या थे? जब मोहम्मद गौरी आते हैं वो यहाँ पे जीतते हैं और अपनी सारी टेरिटरीज ऐबक को देके चले जाते हैं। वो क्योंकि उनका स्लेव होता है इसलिए इसको स्लेव dynasty के नाम से जाना जाता है। इसके बाद आ जाता है खिलजी वंश। खिलजी वंश के अंदर जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, इनसे क्वेश्चन पूछा जाता नहीं है ज़्यादा, ये भी स्लेव थे, ठीक है। इसके बाद में लेकिन ये स्लेव dynasty में नहीं आते, ये याद रखना, ये भी स्लेव हैं पुराने वाले dynasty के। इसके बाद में अलाउद्दीन खिलजी, इनसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं और ये तो तुम जानते होंगे इनके बारे में, तो बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे फैक्ट्स इनसे जुड़े हुए हैं। इसके बाद साहबुद्दीन उमर शाह 1316 में, 1316 में ही मुबारक शाह, 1320 के अंदर खुसरो शाह और खिलजी वंश की समाप्ति। इसमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते, अलाउद्दीन खिलजी के अलावा इसमें से ज़्यादा क्वेश्चन आपसे पूछेंगे नहीं। लगभग 30 साल का इनका कार्यकाल रहा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं तुगलक वंश। फर्स्ट गयासुद्दीन तुगलक 1320 में, इसके बाद में महमूद बिन तुगलक सेकंड 1225, 1325 में सॉरी, फिर फिरोज शाह तुगलक बारह तेरह सौ इक्यावन में, इसके बाद में 1388 में गयासुद्दीन तुगलक सेकंड। इसके अंदर भी आपसे क्या पूछा जाएगा ये याद रखना, इसके अंदर आपसे पूछा जाएगा फर्स्ट वाला, ठीक है, गयासुद्दीन तुगलक फर्स्ट, इससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। फिर इसके बाद में 1389 में, हालांकि देखो बहुत ही कम रूलर ऐसे रहे जो पावरफुल रहे, जिन्होंने अपने dynasty जो रूल है उसको बनाए रखा। रीज़न क्या था, इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर बहुत बड़े पैमाने पर एक dynasty दूसरे dynasty को ओवरकम या जीतने की कोशिश कर रही थी, उसको अपने अंडर में लाने की कोशिश कर रही थी, इसीलिए बहुत कम ऐसे लोग हैं जो यहाँ पर हाईलाइटेड हैं और जिनको याद किया जाएगा या उनसे क्वेश्चन पूछे जा सकेंगे। इसके बाद गयासुद्दीन तुगलक सेकंड, अबू बकर शाह 1389 के अंदर, तुगलक महमूद तुगलक थर्ड, 1394 में सिकंदर शाह फर्स्ट, फिर इसके बाद में नासिरुद्दीन शाह सेकंड 1394 में, नसरत शाह 1395 में। ये वाली dynasty tuglaq dynasty ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी याद रख लेना। 1399 Nasiruddin Mahmud Shah Tughlaq second, again territories में आए, दौलत शाह 1413 और तुगलक वंश की समाप्ति 1414 में। इसके अंदर केवल आपको फर्स्ट तुगलक dynasty के एस्टेब्लिशर, ठीक है, वो याद रखने हैं, ठीक है, गयासुद्दीन तुगलक।
इसके बाद आ जाएगी sayyid dynasty. इसके अंदर आपको याद रखना है 1444 खिजरी शाह, 1421 मुबारक शाह, 1434 मोहम्मद शाह फोर्थ, 1445 अलाउद्दीन आलम शाह। याद रखना इसके अंदर बहुत ही कम रूलर है जो इंपॉर्टेंट है, इसमें mughal empire जो है वो इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। इसके अंदर देखो यहाँ पर 1451 के अंदर sayyid dynasty खत्म हो जाता है, 37 ईयर्स तक रूल करता है। इसके बाद में आ जाती है lodhi dynasty. बहलोल लोदी के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं 1451 में, मतलब 1451 के अंदर बहलोल लोदी, 1439 में सिकंदर लोदी सेकंड, इब्राहिम लोदी, इनसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं 1517 में, ठीक है। इसके बाद में lodhi dynasty खत्म हो जाते हैं, 75 ईयर्स तक रूल करते हैं। lodhi dynasty के दौरान ही आ जाते हैं कौन? बाबर। बाबर के बाद में आते हैं हुमायूं, और कुछ कंडीशंस ऐसी बनती है कि हुमायूं को अपनी टेरिटरी छोड़ के जाना पड़ता है। तो एक फर्स्ट फेज है मुगल dynasty का, mughal empire का। अभी तक dynasty है, एम्पायर बनने मतलब बनेगा बाद में। याद रखना एम्पायर और डायनेस्टीज में अंतर क्या होता है। एक एम्पायर में बहुत सारी डायनेस्टीज होती हैं। अभी ये dynasty एस्टेब्लिशमेंट की कर, कगार पर है। तो बाबर आए, बाबर के बाद में हुमायूं आए, बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं दोनों से, और एक बार के लिए जो mughal empire था वो रुक जाता है 1539 के अंदर। इसी दौरान सूरी एम्पायर आ जाता है, शेरशाह सूरी, इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा और कोई नहीं आएगा जिनसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। शेरशाह सूरी 1539, मैंने पूरा पढ़ाया हुआ है, आप अच्छे से ध्यान रखना और उसको देखना भी है ना। तो 1539 शेरशाह सूरी, उसके बाद 1545 में इस्लाम शाह सूरी, उसके बाद 1552 के अंदर महमूद शाह सूरी, 1553 में इब्राहिम सूरी, 1554 में फिरोज शाह सूरी, 1554 में मुबारक शाह सूरी और सिकंदर लोदी की समाप्त, मतलब सिकंदर सूरी, और इसी से सूरी एम्पायर का समाप्ति हो जाती है फोर्टीन सिक्सटीन ईयर्स में ही। अब यहाँ से स्टार्ट होता है। देखो सूरी एम्पायर के अंदर केवल आपको एक रूलर याद रखना है जिसने स्टार्ट किया, शेर शाह सूरी, क्योंकि ये हुमायूं के बाद और वापस हुमायूं के आने के, आने से पहले का ये एक एम्पायर था जिसमें सात रूलर आपको याद रखने हैं, जिसके अंदर से केवल एक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सात रूलर है, सोलह साल रूल किया, और यहाँ से स्टार्ट हो जाता है अपने क्वेश्चन का, जहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो mughal empire वापस से ये याद रखना, mughal empire है अब। तो 1555 में हुमायूं दोबारा गद्दी पर आते हैं। इसके बाद में आ जाते हैं akbar, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपसे पूछे जाते हैं। akbar 1556 में आते हैं, इसके बाद में इनके बेटे सलीम आ जाते हैं 1605 में। सलीम के बाद आते हैं शाहजहां। कई बार तो ये सीक्वेंस भी आपसे पूछ लिया जाता है। तो 1628 के अंदर शाहजहां के बाद औरंगजेब, जो कि बहुत ही खराब आदमी था, औरंगजेब के बाद में आ जाते हैं 1707 में शाह आलम वन। इसके बाद में ये जो dynasty है, ये जो एम्पायर है वो कमज़ोर होता जाता है। औरंगज़ेब तक ये जो एम्पायर था बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा था, लेकिन इस टाइम ड्यूरेशन तक पूरे भारत पर इनका हुकूमत हो चुका होता है। शाह आलम के बाद जहादर शाह 1712, 1713 फारूक शियार, ये वही व्यक्ति है, आपने पढ़ा होगा इनके बारे में, फारूक शियार बंगाल के अंदर ना। फिर आता है राजत दौला, नेकुशियार, मोहम्मद शाह, अहमद शाह, आलमगिरी, इनके बारे में भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। शाह आलम, akbar शाह, बहादुर शाह जफर, ये बहादुर शाह जफर इंपॉर्टेंट है। एंड then फिर खत्म हो जाता है mughal empire बहादुर शाह जफर के साथ लगभग 315 साल कंप्लीट करने के बाद। पहले लास्ट क्वेश्चन आता है कि लास्ट मुगल रूलर बताएं जो ब्रिटिशर्स के साथ में जिन्होंने डील किया था, तो वो था अठारह सौ सत्तावन के बाद में, जो अठारह सौ सत्तावन के बाद में बहादुर शाह जफर थे, इन्होंने डिसाइड किया था, मतलब इनकी टेरिटरीज छीनी गई थी सबसे लास्टली, तो लास्ट रूलर यही थे बहादुर शाह जफर, जिनको हटा दिया गया था अठारह सौ सत्तावन के बाद। क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे उन सभी के ऊपर हमने डिटेल में वीडियो बना रखे हैं, उनको आप आराम से देख सकते हो अगर आपके पास में समय है, और जो कि आपके पास बहुत है अभी। तो अगर इन शॉर्ट देखें तो mughal empire लगभग 1315 साल, इसको थोड़ा शॉर्ट कर लेते हैं, तो देखिए यहाँ पे लगभग 315 साल तक रहा आपका mughal empire. गुलाम मतलब स्लेव dynasty 97 इयर्स तक, खिलजी dynasty 30 इयर्स तक, tuglaq dynasty लगभग आपके 94 इयर्स तक, sayyid dynasty 37, lodhi dynasty 75 years और सूर्य dynasty रही 16 इयर्स। तो इस तरह से आपकी पूरी डायनेस्टीज कवर हो जाती हैं। इस तरह से हमने देखा कि कैसे इलेवन मतलब ट्वेल्थ सेंचुरी की लास्ट में, ट्वेल्थ सेंचुरी के लास्ट से लेकर नाइनटीन सेंचुरी के लास्ट तक का किस तरह से डायनेस्टिक रूल रहा और कैसे यहाँ पर लोगों ने रूल किया, इनसे जुड़े जो क्वेश्चंस थे वो कौन से हो सकते हैं, मैंने ऑलरेडी डिटेल में आपको पढ़ा रखा है। आपको जो जो अभी मैंने बताया कि ये रूलर्स याद रखने हैं, उन उनको याद रख लेना, उनका टाइम ड्यूरेशन याद रख लेना, that's it. In notes की ज़रूरत हो तो आप ज़रूर से हमें कह दीजिएगा, पीडीएफ आपके साथ शेयर कर दी जाएगी। Thank you so much for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।